Hey everyone, Thunder Poke channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं नेटफ्लिक्स पर आई Wednesday सीरीज को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। Wednesday Addams नाम की एक अजीबोगरीब लड़की है। सिर्फ तेरह वर्ष की होने के बावजूद भी उसके चेहरे पर कोई इमोशंस नहीं दिखते और उसमें डेथ को लेकर एक अजीब जुनून है। वह हमेशा ब्लैक एंड व्हाइट गॉथिक कपड़े पहनती है, जो सभी को अजीब लगता है। फर्स्ट सीन में Wednesday चेहरे पर खौफनाक नजरों के साथ हाई स्कूल पहुंचती है। अपने लॉकर के अंदर वह अपने भाई को पाती है। फिर जैसे ही वह उसे बाहर निकालती है, अचानक Wednesday को कुछ दिखता है, जिसमें वह देखती है कि किसने उसके भाई को बुली किया था। तब हमें पता चलता है कि वह कोई नॉर्मल बच्ची नहीं है। Wednesday किसी के भी पास्ट और फ्यूचर को सिर्फ शू कर ही देख लेती है। फिर जब उसे पता चलता है स्विमिंग क्लास के कुछ बदमाश इसके पीछे हैं, तो वह पिरान्हा से भरे दो बैग लेकर स्विमिंग रूम में जाती है और पिरान्हा को पूल में छोड़ देती है। उसके बाद वो उनको बताती है कि उसके भाई को उसके अलावा और कोई बुली नहीं कर सकता। नेक्स्ट सीन में हमारा परिचय Wednesday के माता पिता से होती है। मोर्टिशर और गोमेज, वे दोनों Wednesday के हरकतों से तंग आ चुके हैं और इसलिए उसे नेवरमोर अकादमी में भेजने का फैसला किया है। यहाँ हमें पता चलता है कि इस अकादमी के सभी स्टूडेंट्स के पास सुपरनैचुरल पावर्स हैं और उन्हें यह सिखाया जाता है कि इसे कैसे कंट्रोल किया जाए। मोर्टिशर और गोमेज भी उसी अकादमी में पढ़े थे। इसी बीच एक हाइकर नेवरमोर अकादमी के पास वाले जंगल में हाइकिंग करने आया था, पर अचानक एक अज्ञात जीव उस पर हमला करता है और उसे मार देता है। बाद में लोकल शेरिफ को उसका बॉडी मिलता है और वह एरिया की इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करता है। हैरानी की बात यह है कि ये भयानक मर्डर अपनी तरह की पहली मर्डर नहीं है। हाल ही में ऐसी ही कई घटनाएं हुई हैं। इसके बाद Wednesday और पेरेंट्स नेवरमोर एकेडमी के प्रिंसिपल मिस लेरिसा वेम्स से मिलते हैं। फिर लेरिसा Wednesday को उसके रूममेट एनिड से मिलवाती है। वह Wednesday से बिल्कुल अलग है। जैसे एनिड एक जमीन से जुड़ी हुई लड़की है जिसके कमरे के किनारे चमकीले रंगों की सजावट है, जबकि Wednesday को सभी चीजें काली और गोथिक पसंद हैं। बाद में एनिड Wednesday को मेन स्कूल में फैंग्स, फर्स, स्टोनर्स और स्केल्स की ओर इशारा करते हुए सभी का परिचय करवाया। अकादमी का एक भव्य दौरा किया। फैंग्स वैम्पायर्स हैं, फर्स वेयरवुल्व्स हैं, स्टोनर्स गोर्गन होते हैं जिनके सिर पर सांप होते हैं, और स्केल्स सायरन होते हैं जिनके पास लोगों के दिमाग के साथ हेरफेर करने की क्षमता होती है। एनिड उसे स्कूल की सबसे पॉपुलर लड़की भी दिखाती है, बियांका बाकले, जो एक खूबसूरत जलपरी है, और उसका एक्स बॉयफ्रेंड जेवियर थॉर्प, एक डेथ आर्टिस्ट जो अपने ड्राइंग्स को वास्तविकता में बदल सकता है। इस बीच जैसे ही एडम्स परिवार अपनी कार में विदा होता है, गोमेज थिंग को छोड़ देता है। एक कटा हुआ जीवित हाथ थिंग को Wednesday पर नजर रखने का काम सौंपा गया है। अगले दिन Wednesday तलवारबाजी की क्लास में शामिल हो जाती है, जहां वह बियांका के खिलाफ खड़ी होती है, पर दोनों में ड्रॉ हो जाता है, इसलिए वे बिना मास्क के लड़ने का फैसला करती हैं। जिसका भी पहले खून बहेगा वो हारेगा। फिर दोनों में लड़ाई छिड़ जाती है। एंड में बियांका Wednesday के गाल पर एक छोटा सा कट लगाती है और वह जीत जाती है। बाद में जैसे ही Wednesday अस्पताल से बाहर निकलती है, ठीक तभी एक पत्थर उस पर गिरने वाली होती है, पर जेवियर उसी समय पर आता है और उसे रास्ते से हटा देता है। कुछ देर बाद Wednesday अपने कमरे में लौट आती है।
लेकिन फील होता है कि कोई उसे देख रहा है, इसलिए वह कमरे की तलाशी लेती है और उसे हाथ मिल जाती है। फिर Wednesday उसे उसके प्रति वफादार रहे की धमकी देती है, अन्यथा वह उसे एक ड्रॉ में बंद कर देगी। हाथ वफादार रहने की कसम खाता है। Wednesday को पिरान्हा शरारत के कारण उसे मेंटल थेरेपी लेना पड़ा, इसलिए प्रिंसिपल लारिसा उसे नेवरमोर के बाहर एक छोटे से शहर जेरिको में एक क्लिनिक पर ले जाती है। वह अपने थेरेपिस्ट से मिलती है, लेकिन उसे कुछ भी नहीं बताती है। फिर वह टॉयलेट में जाती है और खिड़की से भाग जाती है। बाहर आते हुए वो गलती से एक आदमी से टकरा जाती है और अचानक उसे एक विजन दिखाई देता है, जहां वह उस आदमी की मौत को देखती है। फिर वह पास के एक कॉफी शॉप में जाती है, वहां उसका सामना शेरिफ के बेटे से होता है। टॉयलर जो एक बरिस्ता भी है। टॉयलर को अपनी एस्प्रेसो मशीन के साथ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, पर Wednesday उसे आसानी से आसानी से ठीक कर देती है और बदले में पास वाले बस स्टेशन तक लिफ्ट मांगती है। लेकिन इससे पहले कि टॉयलर जवाब दे पाता, अचानक कुछ पुरुष आकर Wednesday को ताना मारने लगते हैं। Wednesday उन्हें नजरअंदाज करने की कोशिश करती है, लेकिन जब वह इसे और नहीं झेल पाती तो वह लड़ती है और उन्हें नीचे गिरा देती है। थोड़ी देर बाद प्रिंसिपल लारिसा शेरिफ के साथ स्टोर पर आती है। प्रिंसिपल गुस्से में Wednesday को वापस ले आती है और उसे कई बातें सुनाती है। अकादमी के रास्ते में वे एक भयानक कार मलबे से गुजरते हैं। वो वही आदमी है जिससे Wednesday टकराई थी। बाद में उस रात बालकनी में वह अपने सेलो पर एक भूतिया गाना बजाती है। यह पूर्णिमा की रात है और बैकग्राउंड में कई वेयरवुल्फ्स को गरजते हुए सुना जा सकता है। एनिट जो खुद एक वेयरवुल्फ है, वह बताती है कि वह उनके साथ इसलिए नहीं जुड़ रही है क्योंकि वह खुद को ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकती। इस बीच थिंग टॉयलर के कमरे में आता है और उसे Wednesday को फोन करने के लिए कहता है। वह पहले डरता है लेकिन कॉल लगाता है और दोनों वीडियो चैट शुरू करते हैं। Wednesday टॉयलर को अगले दिन हार्वेस्ट फेस्टिवल में मिलने के लिए कहती है, यह दावा करते हुए कि यह मजेदार होगा। हालांकि वह सिर्फ अकादमी से भागना चाहती थी। फेस्टिवल में लारिसा Wednesday के ऊपर बाज की तरह नजर रखती है, पर Wednesday किसी तरह टॉयलर से मिलती है और दोनों लगभग उस जगह से भाग जाते हैं। लेकिन तभी Wednesday उसकी एक क्लासमेट की ठोकर खा जाती है और लड़का जंगल में भाग जाता है। Wednesday को उसकी भयानक डेथ दिखती है तो वो उसे वार्निंग देने उसके पीछे जाती है, लेकिन इससे पहले कि वह कुछ कह पाती, रोवन अपनी टेलीकिनेसिस क्षमता का उपयोग करता है और उसे एक पेड़ पर लटका देता है। फिर वह बताता है कि उसकी मां एक शक्तिशाली दृष्टा ने Wednesday को 25 साल पहले नेवरमोर अकादमी को नष्ट करने की कल्पना की थी, इसलिए रोवन का मानना है कि कुछ भी बुरा होने से पहले उसे उसे मारना होगा। फिर वह टेलीकाइनेटिक से उसका गला घोंटना शुरू करता है, लेकिन अचानक कहीं से एक बड़ा सा मॉन्स्टर आकर रोवन को मार है और हवा में ही गायब हो जाता है। Wednesday उसके कटे फटे शरीर के ऊपर एक पिक्चर को देखती है जिसे उसकी मां ने अपने इमेजिनेशन के ऊपर बनाया था। इसके तुरंत बाद शेरिफ और पुलिस अधिकारी रोवन के शरीर की तलाश शुरू करते हैं।
लेकिन उसे ढूंढ नहीं पाते हैं। जैसा कि अपेक्षित था, शेरिफ को रोवन पर हमला करने वाले एक मॉन्स्टर वाली Wednesday के बयान पर यकीन नहीं है और वह सोचता है कि यह किसी नेवरमोर के स्टूडेंट का ही काम है। फिर हम आश्चर्यजनक रूप से रोवन को देखते हैं, जो अभी भी जीवित है। जब Wednesday अपने कमरे में पहुँचती है तो वह देखती है कि उसकी रूममेट एनिड पो कप प्रतियोगिता, जो एक वार्षिक बोट राइडिंग खेल है, उसके साथ बहुत व्यस्त है। बाद में वह रोवन से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन प्रिंसिपल लारिसा उसे बताती है कि उसे एक कारण से निष्कासित कर दिया गया है, जिसे वह बता नहीं सकती। फिर Wednesday प्लान बी पर जाती है और थिंग को रोवन पर नजर रखने के लिए कहती है। इसके रोवन को दिखाया जाता है, जो ट्रेन स्टेशन पर आ गया है और थिंग उसके पीछे पीछे चल रहा है। आसपास के माहौल को देखने के बाद वह छिपकर टॉयलेट में जाता है और एक बूढ़े व्यक्ति के रूप में अपना रूप बदलता है। दुर्भाग्य से थिंग भी उसका ट्रैक खो देता है। बाद में बूढ़ा आदमी प्रिंसिपल लारिसा में बदल जाता है। इससे पता चलता है कि वह अचल में एक शेप शिफ्टर है, जो किसी कारण से रोवन की हत्या को कवर कर रही है। कोई ऑप्शन न होने पर Wednesday खुद रोवन की हत्या के सुराग खोजने जंगल में जाती है। उसके साथ टॉयलर भी है जो उसके पिता का पीछा कर रहा है। थोड़ी देर बाद उसे रोवन का चश्मा मिलता है और जैसे ही वह उसे उठाती है, उसके एक सीन दिखाई देता है जिसमें वह एक पर्पल बुक देखती है। समय बर्बाद किए बिना Wednesday किताब के बारे में अपनी क्लास टीचर से बात करती है। वह बताती है कि यह बुक एक पुराने स्टूडेंट सोसाइटी से संबंधित थी जिसे नाइट शेड कहा जाता था। हालाँकि उस सोसाइटी को बहुत पहले ही बंद कर दिया गया है। स्कूल के बाद Wednesday किताब देखने के लिए रोवन के कमरे में घुसती है। वह बिस्तर के नीचे एक मास्क पाती है, लेकिन इससे पहले कि वह जा सके, जेवियर वहाँ आ जाता है। यहाँ पता चला कि वह रोवन का रूममेट है। Wednesday जल्दी से बिस्तर के नीचे छिप जाती है और ठीक उसी समय बियांका भी अपने एक्स बॉयफ्रेंड से मिलने पहुँच जाती है। वह उनकी बातचीत सुनती है और जानती है कि बियांका बोट राइडिंग कंपटीशन में एनिड को कुचलने की प्लान बना रही है। इसलिए जैसे ही वह अपने कमरे में लौटती है, Wednesday कंपटीशन में ज्वाइन होकर एनिड की मदद करने का फैसला करती है ताकि वे बियांका को नीचे गिरा सकें। अगले दिन Wednesday और एनिड कंपटीशन के लिए तैयार हैं। जैसा कि कोई नियम नहीं है, टोटल चार टीमें हैं और खेल यह है कि उन्हें अपनी नाव को डेस्टिनेशन तक ले जाना है और वापस आना है। जो कोई झील में गिराए बिना फिनिश लाइन पर सबसे पहले पहुँचता है उसे विनर घोषित किया जाता है। जैसे ही कंपटीशन स्टार्ट होती है, बियांका अपने एक दोस्त की ओर इशारा करती है जो अन्य नावों में तोड़फोड़ करने के लिए तैयार है। दोस्त जो जलपरी बन जाते हैं, झील में गोता लगाते हैं और एक को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे टीम बाहर निकल जाती है। पर Wednesday और एनिड इसके लिए तैयार हैं। थिंग की मदद से वे जलपरी को पकड़ते भी हैं। हालाँकि इस दौरान Wednesday को एक विजन दिखाई देता है। इस बार वह अपने ही एक ब्लॉन्ड हेयर वाले वर्जन को देखती है। वह उसे बताती है कि वही की है। फिर वो विजन से बाहर आती है और देखती है कि बियांका की टीम रेस में सबसे आगे है।
वह और एनिड प्लान करके बियांका के गुप्त तरीकों का इस्तेमाल उसी के खिलाफ करते हैं और एंड में कंपटीशन जीत जाते हैं। किसी गैर सायरन टीम ने चार दशकों में पहली बार प्रतिष्ठित प्रतियोगिता जीती है। बाद में विजेता टीम को प्रिंसिपल लारिसा द्वारा सम्मानित किया जाता है, जो एनिड को ट्रॉफी सौंपती है। इस बीस Wednesday खुद को नेवरमोर अकादमी के फॉर्मर स्टूडेंट एडगर अलापो के साथ खड़ा पाती है। अचानक उसे उसके हाथ में पत्थर की किताब के नीचे एक सिंबल दिखाई देता है। यह वही सिंबल है जो उस पिक्चर में उकेरा गया था, जिसे रोवन ने मौत के से पहले उसे सौंपा था। Wednesday जल्दी से बुक में उकेरी गई पहेलियों की एक श्रृंखला को हल करती है और एक सुराग पाती है, वह है दो बार स्नैप करना। जब वह दो बार स्नैप करती है तो अचानक एक सीक्रेट कॉरिडोर खुल जाता है, जिससे एक छिपे हुए चेंबर का पता चलता है। Wednesday को रोवन की किताब मिल जाती है, जिससे उसने तस्वीर को फाड़ा था। वह किताब को अपने बैग में रखती है, लेकिन इससे पहले कि वह आगे बढ़ पाती, किसी ने उसके सिर पर एक काला बोरा ठोंक दिया। कुछ समय बाद जब बोरी को हटा दिया जाता है, वह खुद को बियांका, जेवियर और कुछ और स्टूडेंट्स से घिरा हुआ पाती है, जो नाइटशेड क्लब के मेंबर हैं। पता चलता है कि क्लब को पहले बैन कर दिया गया था, लेकिन प्रिंसिपल लारिसा ने इसे गुप्त रूप रिस्टार्ट कर दिया। जेवियर ने Wednesday को उनके क्लब में ज्वाइन होने का आग्रह किया, लेकिन वह सीधे मना कर देती है और चली जाती है। नेक्स्ट सीन में हम प्रिंसिपल लारिसा को एनुअल आउटरीच डे की घोषणा करते हुए देखते हैं, जहां नेवरमोर के स्टूडेंट्स को अपने प्रतिष्ठानों में नॉर्मल लोगों के साथ काम करना होता है। एक बार जब वे शहर में पहुंच जाते हैं तो Wednesday जेवियर को बताता है कि उसके रूममेट की हत्या हो सकती है। Wednesday उसे रोवन की मां द्वारा बनाई गई पिक्चर दिखाती है। जेवियर इसे करीब से देखता है और रिवील करता है कि पिक्चर में दिखाया गया व्यक्ति वास्तव में जेरिको का फाउंडर जोसेफ क्रैकस्टोन है। कुछ टाइम बाद Wednesday पिलग्रिम वर्ल्ड में वॉलंटियर होने का फैसला करती है, वह जगह जो जेरिको का हिस्ट्री रखती है। वहां उसकी मुलाकात एक यंग लड़के यूजीन से होती है, जिससे बीकीपिंग क्लब में उसकी दोस्ती हुई थी। दोनों बात करने लगते हैं और आसपास का निरीक्षण करना शुरू कर देते हैं। जल्द ही पिलग्रिम वर्ल्ड की केयरटेकर मिस अर्लीन स्टूडेंट्स से संपर्क करती है। वह उन्हें घुमाती है और जोसेफ क्रैकस्टोन की कुछ पसंदीदा कलाकृतियों के बारे में बताती है। Wednesday कलाकृतियों के बारे में अधिक पूछती है और सीखती है कि उनके पास ओरिजिनल फार्म टूल्स है, टेबलवेयर और यहाँ तक कि फैमिली चैम्बर पॉट भी। वह वहाँ काम करना चाहती है लेकिन नहीं कर सकती, क्योंकि इनको रेनोवेट किया जा रहा है। इसके बजाय वे सभी लोकल टूरिस्ट्स को फ्रूट्स और केक डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ओल्ड फटगेरी में काम करने जा रहे हैं। बाद में Wednesday यूजीन की हेल्प से क्रैकस्टोन परिवार चेंबर में घुस जाती है। उसे पुराने मीटिंग हाउस की एक पेंटिंग मिलती है, जिसमें उसकी विजन वाली लड़की भी होती है। कुछ देर बाद उसे वह किताब भी मिल जाती है जो लड़की के हाथ में थी। हालांकि जब उसको पता चलता है कि पन्ने खाली हैं, तो उसे शक हुआ कि यह नकली है। तभी केयरटेकर अर्लीन आती है और Wednesday उसे ओरिजिनल बुक के बारे में पूछती है। अर्लीन झिझकते हुए बताती है कि यह पिछले महीने चोरी हो गई थी। बाद में टॉयलर और Wednesday कॉफी शॉप में फिर से मिले। जोसेफ क्रैकस्टोन के बारे में इंक्वायरी किया गया था, पूछताछ की और टॉयलर ने खुलासा किया कि ओरिजिनल मीटिंग हाउस से जो भी बचा है वह जंगल में है। यह काफी हद तक एक खंडहर है और मेथ हेड इस जगह का क्रैश पैड के रूप में यूज करते हैं। जोसेफ क्रैकस्टोन की जगह की तलाश में Wednesday और थिंग जंगल में प्रवेश करते हैं और वह ढूंढते हुए एक बेघर आदमी के पास आते हैं।
थिंग उसका दम घुटता है और उसे डराता है। Wednesday को अचानक एक विजन आता है। इस बार वह अतीत में 400 साल की यात्रा करती है। हम उस ब्लॉन्ड लड़की को देखते हैं, जिसका उसने पहले विजन में सामना किया था। कुछ लोकल लोग लड़की को घेर रहे हैं, क्योंकि वे उसे शैतान की संतान मानते हैं। जल्द ही जोसेफ क्रैकस्टोन भीड़ से उठता है और उसे गुडी एडम्स कहता है। वह उस पर डायन होने का आरोप लगाता है और उसकी मां सहित अन्य आरोपी लोगों से भरे एक खलिहान में मरने को कहता है। गुडी भी उन पर उनकी जमीन चुराने, निर्दोषों का वध करने और उनकी शांतिपूर्ण भावना को लूटने का भी आरोप लगाती है। फिर जोसेफ कुछ देर तक उसे घूरता है और खलिहान में आग लगा देता है। गुडी अपनी मां को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी सारी कोशिशें बेकार जाती हैं। एंड में जब कोई उम्मीद नहीं बची तो वह एक जाल के दरवाजे से भाग निकली। इस बीच Wednesday उनके साथ खलिहान में यह सब देखती है। गुडी जल्द ही उसके पास जाती है और दावा करती है कि यूसुफ अपना धर्मयुद्ध तब तक नहीं रोकेगा जब तक कि वह उन सभी को मार नहीं देता। इसके बाद Wednesday अपनी लंबी विजन से जागती है और थिंग को सब कुछ समझाती है। अचानक वे उसी मॉन्स्टर को देखते हैं जिसने रोवन को मारा था। Wednesday बारिश में उसके पीछे भागती है, लेकिन पीछे रह जाती है, इसलिए वह फुटप्रिंट को फॉलो करती है, जो धीरे धीरे ह्यूमन के फुटप्रिंट में बदलने लगते हैं। इससे पता चलता है कि मॉन्स्टर अचल में एक इंसान है। तभी वह जेवियर के पास दौड़ती है और उसे बताती है कि उसने क्या देखा। वो भी उसे देखना चाहता है, लेकिन बारिश ने उन्हें पहले ही धो दिया है। अगले दिन जोसेफ क्रैकस्टोन को डेडिकेट करते हुए एक नए स्टेटस अनवेलिंग किया जाता है, जिसके लिए शहर के चौराहे पर सभी लोग फिर से इकट्ठा होते हैं। Wednesday जेरिको मार्चिंग बैंड के साथ फ्लीटवुड मैक के डोंट स्टॉप को प्ले करती है, जबकि मेयर और लारिसा स्टैचू की घोषणा करते हैं। पर प्रॉब्लम तब आती है जब थिंग Wednesday के आदेश के अनुसार स्टैचू को आग लगा देता है, जबकि बाकी लोग डरकर भाग जाते हैं। सेलो बजाते हुए Wednesday की आंखें प्रतिशोध से चमक उठती हैं। बाद में प्रिंसिपल लारिसा Wednesday पर संदेह करते हुए आंसू बहाती है, लेकिन वह कुछ भी करने से इनकार कर देती है और इसके बजाय लरिसा को उस खूनी नस्लवादी सच्चाइयों को जिस पर जेरिको की स्थापना हुई थी उसको एक्नॉलेज न करने के लिए कई बातें सुनाती है। उसी रात पहले दिखाए गए होमलेस आदमी पर मॉन्स्टर ने हमला करता है, पर उसका कैमरा उस वक्त ऑन होता है और उस इंसिडेंट को कैप्चर करता रहता है। बाद शेरिफ और उसका टीम जंगल के खंडहरों में पहुंचता है और होमलेस आदमी को बॉडी पाता है। वे उसके कैमरे से फुटेज खोजते हैं। पिक्चर को डेवलप करने के बाद शेरिफ मॉन्स्टर के चेहरे को देखता है। खैर पार्ट वन के लिए बस इतना ही, बाकी की स्टोरी के बारे में पार्ट टू में बात करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया तो Thunder Poke चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you for watching.